जय हिंद सभी फौजी बंधुओं, आप सब पेंशन ड्रा कर रहे हैं और कई कयास भी लगा रखे हैं orop 2। तो आज हम बात करेंगे इस orop के बारे में ही, यानी कि one rank one pension के बारे में। इस पर एक बहुत बड़ा खुलासा होने जा रहा है और मुझे उम्मीद है हमें यह वीडियो कितना बड़ा हो जाएगा मुझे मालूम नहीं, पर आप हमेशा की तरह हमारा साथ देंगे और धैर्य के साथ सुनेंगे। इस वीडियो में मैं कवर करने जा रहा हूं इसकी क्या पृष्ठभूमि है, क्यों यह जरूरत पड़ी थी, इसमें क्या-क्या कमियां थी और क्या-क्या करंट अपडेट्स हैं, लेटेस्ट अपडेट्स हैं, और एक फौजी बंधुओं को क्या-क्या बिंदुओं को अवश्य ही जानना चाहिए। इसके साथ ही मैं यह दावा प्रस्तुत कर सकता हूं कि इस वीडियो में जो भी जानकारी मैं प्रस्तुत करूंगा यह सब प्रमाणिक तथ्यों पर आधारित है, जिसमें कि लगभग नगण्य के बराबर अनुमानित डाटा को मैं प्रस्तुत करने का प्रयास करूंगा। तो आइए हम प्रारंभ करते हैं इस orop की डिफिनीशन से ही। जैसा कि हम सब जान चुके हैं, one rank one pension यह कब हुआ, यह दावा प्रस्तुत करता है एक ही तरह का, यानी कि समान अमाउंट ऑफ पेंशन मिलेंगे किसे, तो सेम रैंक के जो हैं और सेम क्वालिफाइंग सर्विस के हैं। इसके लिए irrespective of date of recruitment है या डेट ऑफ रिटायरमेंट है या किस रेजिमेंट से हैं, किस सर्विसेज से हैं, यानी कि आर्मी से हैं, एयरफोर्स से हैं, नेवी से हैं, तीनों सर्विसेज के ऑल रैंक स्ट्रक्चर जो इक्विवेलेंट है समान ही होगा। तो यह तो बड़ा ही बुनियादी सी तथ्य है जो कि आप सब अभी तक समझ ही चुके होंगे। अब अगर इस तथ्य को समझ चुके होंगे कि समान रैंक को समान पेंशन, समान इक्विवेलेंट क्वालिफाइंग सर्विसेज को मिलना है, तब हम आगे की बात अब प्रारंभ करते हैं। आगे की बात प्रारंभ करें इससे पहले थोड़ी सी आपको हम इसके बैकग्राउंड इतिहास पर भी एक झलक में दिखा दूं। orop की जरूरत क्यों पड़ी थी, तो अगर आप इस पर रिसर्च करेंगे तो आपको पता लगेगा कि यह रिजल्ट था एक यूनिलेटरल डिसीजन ले लिया गया था सरकार के द्वारा, तत्कालीन सरकार, कब की, 1973 की। यह पेंशन की मात्रा को रिड्यूस करने के लिए डिफेंस वेटरन्स के लिए, जिनकी की पेंशन पहले 70% ऑफ their इमॉलमेंट आते थे, उन्हें 50% रिड्यूस कर दिया गया 1973 से। सेंट्रल गवर्नमेंट जो तत्कालीन था, मैं नाम लेना नहीं पसंद करूंगा, उनके द्वारा घटा दिया गया। और यह काम हुआ बगैर संपर्क किए किसी भी डिफेंस फोर्सेस के, और इसके कारण उनके मोरल पर एक बहुत बड़ा अटैक हुआ। और इस यूनिलेटरल डिसीजन के कारण ही इस orop का जो कंसेप्ट है यह पैदा हुआ। जो एजिटेशन हुए उस टाइम, उसी का नाम दिया गया orop। तो यह आप समझ सकते हैं कि यह एजिटेशन जो है 40 साल से भी ज्यादा पुराना है orop का। जो नए बंदे होंगे इन्हें नहीं मालूम होगा, तो यह मालूम कर लीजिए। इस चीज की जो orop है सही तरह से मिले, इसके लिए हम सभी फौजी बंधु जो कि 25 लाख से भी ज्यादा हैं और उनके फैमिली 2008 से आक्रामक रूप से अपने एजिटेशन को प्रारंभ किए थे। इसके लिए कई रैलियां की गई थी, जिसके लिए orop के लिए जन जन को पहले तो जागृत करना था कि यह क्या है, इसके क्या लाभ हैं, किस तरह से सरकार पर दबाव बनाया जाए, इस तरह की तमाम रणनीतियां हुई और फाइनली उन सब रणनीतियों के आधार पर ही, उनके कारण ही यूपीए गवर्नमेंट जो उस टाइम तत्कालीन थी, 26 फरवरी 2014 को इन प्रिंसिपल सैंक्शन कर दिया था। और अब जो तत्कालीन प्रधानमंत्री हैं उस समय 15 सितंबर 2013 को इन्होंने पीएम बनने से पहले, उस टाइम ये पीएम कैंडिडेचर में थे एनडीए के में, अपने एक चुनाव के रैली में इन्होंने वादा किया था रेवारी में कि हम orop को लागू करेंगे। और जैसे ही एनडीए गवर्नमेंट ने 26 मई को 2015 को शपथ ग्रहण किया, इसी तरह से हमारे वेटरन बंधु की उम्मीदें बढ़ गई कि अब चुनावी वादा orop का लागू करना जल्द ही लागू हो जाएगा और हम लोग बड़े ही धैर्यपूर्वक इंतजार कर रहे थे। पर हुआ क्या, सरकार की तरफ से बड़ी ही उदासीपूर्ण रुख दिखाई गई शुरुआत में। उन्हें जो वादा किया गया था वह orop लागू नहीं किया गया। फिर से सभी वेटरन बंधु ने गोलबंदी होकर कई तरह की एजिटेशन किए, जंतर मंतर दिल्ली में रिलीज करने के लिए orop के लिए किए, और तब उसी दबाव में गवर्नमेंट को डिसीजन लेना पड़ा करीब शपथ ग्रहण के डेढ़ साल बाद। तब इन्होंने आदेश जारी किया 7 नवंबर 2015 को, जिस पर आधारित orop का आगे का कहानी स्टार्ट हुआ। एनडीए गवर्नमेंट ने लागू तो किया डेढ़ साल के बाद अपने चुनावी वादा को पूरा करने के लिए, पर उसका जो orop का एक्चुअल परिभाषा था, वास्तविक परिभाषा, उन्हें उन्होंने बदल दिया और इसके कारण कई तरह की एनोमलीज पैदा हो गई। अब उसी 7 नवंबर 2015 के लेटर पर आधारित pcda ने सबसे पॉपुलर, जो सबसे प्रचलित है, प्रसिद्ध सर्कुलर है, pcda का सर्कुलर 555, यह 4 फरवरी 2016 को लागू किया, जो कि 100 से भी ज्यादा पेज के हैं। बड़े विस्तार में हर तरह के पदों को जो भी टर्म किया गया है, टर्म लिया गया उसे परिभाषित भी किया है, पीडीए को भी इंस्ट्रक्ट दिया है, रिकॉर्ड ऑफिस को भी दिया है और pensioner को भी जानना चाहिए, तो आपको भी तो अवश्य जानना ही चाहिए। यह 4 फरवरी 2016 को लागू किया गया और उससे 45 डेज के अंदर सभी पीडीओ को आदेश दिया गया कि आप यथाशीघ्र orop 1 का एरियर लागू करें, जो कि सभी बैंक ने लगभग 16 मार्च 2016 को एरियर जो कि 4 इंस्टॉलमेंट में आने थे, फर्स्ट एरियर लागू कर दिया गया 16 मार्च 2016 को, और मार्च 2016 का पेंशन orop के इनहेंस रेट से आना शुरू हो गया। लगभग सभी लोगों में खुशी थी इस बात के लिए कि orop जो 40 साल से हमारे बंधु, बुजुर्ग बंधु orop के लिए जो लड़ रहे थे, संघर्ष कर रहे थे, अब उन्हें मिल गया। पर उसी orop में हर 5 साल के बाद इसे रिवीजन का भी दिया गया था। हालांकि यह इनिशियली प्रस्ताव था हर साल रिवाइज करने का, पर यह गवर्नमेंट ने नहीं मानी, फिर निगोशिएट करते हुए 5 साल पर मानी। यानी कि उसी फर्स्ट orop के अनुसार ही इसे 1 जुलाई 2019 को अगेन orop 2 लागू हो जाना था, जिसके तहत यह इक्वलाइजेशन कर देना था। और गवर्नमेंट ने क्या किया, कई सालों तक, यानी कि 1 जुलाई 2019 के बाद जो लागू हो जाना था, यह नहीं किया गया, जो कि एक वन टाइम बेनिफिट pensioner को दिए जा रहे थे सभी करने के लिए। अब यह ऑर्डर का आपको मैं बता दूं, orop का जो पहला ऑर्डर था यह था एमओडी। यह आपको इसलिए मैं बता रहा हूं orop का इतिहास, क्योंकि यही orop 2 में भी इतिहास दोहराने जा रही है भारत सरकार। ये एमओडी लेटर नंबर था 12/1/2014 D pension poll part 2 dated 7 नवंबर 2015, और जो टेबल फिक्सेशन हुए थे उसके लिए जो गाइडलाइन आए थे एमओडी के लेटर थे 12/1/2014 D pension policy part 2 dated 3 फरवरी 2016। यानी कि सर्कुलर 555 के पीछे दो एमओडी के लेटर आ रहे थे। अब यही दोहराने जा रहा है फिर से। अब इसमें क्या होगा, जो रिवीजन हुआ पेंशन, यह किया तो गया ट्रिपल फाइव सर्कुलर के द्वारा, लेकिन यह एक्चुअल orop था नहीं। जो कोश्यारी कमेटी रिपोर्ट जिसके आधार पर यह orop बना था, उसके कई रिकमेंडेशन को नजरअंदाज किया गया और यही कई लोगों ने अध्ययन किया और पाया कि कई तरह की इसमें एनोमलीज हैं और यही बैकग्राउंड हो गए orop के। ये सारे जो झंझट आप तमाम देख रहे हैं, जिससे कि कई फौजी बंधुओं में भी नाराजगी है। तब गवर्नमेंट ने orop को तो लागू कर दिया, पॉलिसी लेटर लागू कर दिया, लेकिन इस लेटर में फ्यूचर के लिए जो वादा किया गया था वह नहीं किया गया। अब इसे ही लागू करने की, कराने की क्या-क्या कवायद चल रही है, इन्हीं तथ्यों पर मैं आपको बात करूंगा। तो भारत सरकार की जो अभी तत्काल 23 दिसंबर 2022 को जो पब्लिक, अ, पीआईबी के द्वारा, जो, अ, पीआईबी के प्लेटफॉर्म पर जो जारी किया गया है मंत्रियों के द्वारा, मंत्रियों के समूह के द्वारा, जिन्हें कि स्वयं प्रधानमंत्री ने कैबिनेट अप्रूवल दिया है, उसमें कहा गया है कि 57,000 करोड़ खर्च किया गया है at the rate of 7,123 crore per year इस 8 साल में orop के कारण, यानी कि 57,000 करोड़ का एक बर्डन गवर्नमेंट पर आया है। अब हम आपको बताएंगे कि क्या-क्या कमियां थी orop 1 में। तो जो ग्रांट हो गया 1 जुलाई 2014 से, इसे तो और पहले से ही लागू होना था, लेकिन ठीक है 1 जुलाई में समझौता हुआ। अब इसके लिए ही एक कमेटी बनी कि क्या-क्या कमियां हैं, और इस कमेटी जो वेटनर की कमेटी थी orop की कमियां को निकालने के लिए सरकार के सामने प्रस्तुत करने के लिए, इसकी अध्यक्षता कर रहे थे मेजर जनरल सतवीर सिंह साहब, रिटायर्ड हैं। जब वन टाइम इंक्रीज दिया गया पेंशन तो इसमें कई तरह के लैकुना थे जो कि स्वीकार नहीं किए जा सकते थे, लेकिन कई तरह की मजबूरियों के बाद एग्जामिन किया गया, उसके ओमिशन, कई तरह के ओमिशन कमीशन एरर थे और orop 1 को एक्सेप्ट किया गया, एरियर भी जारी हो गया। अब इसी के लिए वन मैन जुडिशियल कमीशन बैठाया गया, जो कि उसके शॉर्ट कमिंग और उसके लिए हटाने के लिए क्या-क्या रिकमेंडेड अनुशंसित सॉल्यूशन है, यह सब किया जाए, ऐसा कमेटी का गठन करने का आदेश दिया गया। पर दिसंबर 2022 तक उस कमेटी जो गठन किया गया था उसका कोई भी वन मैन जुडिशियल कमीशन कुछ भी नाम तक नहीं है, क्या हुआ नहीं हुआ, वो कमेटी ऐसे ही हवा में चला गया। अब इसके कारण कई तरह की नाराजगी वेटरन्स में आई और तब इन नाराजगी orop 2 के लिए कई तरह के दबाव बनते रहे, रणनीतियां बनते रहे। तब जो कि पांच साल के बाद orop का रिवीजन होना था, तब गवर्नमेंट को फर्स्ट जुलाई 2019 से जो पांच साल के बाद करना था उसके लिए कदम उठाने पड़े। अब उसे मैं बताता हूं लेटेस्ट क्या अपडेट है और करंट स्टेटस क्या है orop 2 का। तो इसे रिवाइज करना था, इंप्लीमेंट करना था फर्स्ट जुलाई 2019 से, यह तो आप समझ ही गए। अब इसकी जो यथास्थिति मैं बताता हूं कि अथॉरिटी जो इससे कंसर्न अथॉरिटी है कोई भी एक्शन नहीं लिए थे। सेकेंड orop को कोई भी सरकार के द्वारा एक्शन नहीं लिया गया फर्स्ट जुलाई 2019 के बाद। तब हमारे वेटरन्स बंधु हैं, इन्हें इन्होंने ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को पहुंचा और तब एक बहुत लंबी संघर्ष के बाद ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को कि आप सेकेंड orop को लागू करने के लिए तीन महीने के अंदर जल्द से जल्द अपनी प्रक्रिया अंत समाप्त करें, और वह डेट खत्म हो रहा था 15 जून 2022 को। अब 16 जून 22 को गवर्नमेंट ने फिर से अप्रोच किए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को कि फ्यूचर फिर थ्री मंथ्स को हमें दिया जाए, हमने काम नहीं कर पाया है। 15 सितंबर 2022 तक उन्होंने एक्सटेंड कर लिया और वह ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ग्रांट भी कर दिया गया। अब यह तो वेटरन कम्युनिटी के लिए बड़ा ही दुखद घटना हुआ कि दो बार तीन तीन महीना का मिल गया। अब सेकेंड orop जो है इसे फिर से, जैसा कि हमेशा होते रहा है, आप ये समझ पा रहे होंगे अगर भारत के नागरिक होंगे तो, फिर से इसे ठंडे बस्ते यानी कि आप कह सकते हैं कोल्ड स्टोरेज में डाल दिया गया। अब तीन महीने एक्सटेंशन फिर से मांगने का प्रयास प्रारंभ होने लगा और तब सेकेंड orop को इंप्लीमेंट करने के लिए जो लास्ट डेट था सितंबर में जो दिया गया 15 दिसंबर 2022 था। इस बीच हमारे वेटरन्स बंधु ने भी बहुत सुप्रीम कोर्ट में संघर्ष किया और लास्टली इसको गवर्नमेंट एजेंसी की ही फेलर कह सकते हैं कि pcda इतनी बड़ी संस्था काम कर रही है, सीजीडीए इतनी बड़ी संस्था काम कर रही है, मोडी काम कर रही है, तो कहीं ना कहीं एटीट्यूड का समस्या है कि उन्होंने ध्यान नहीं किया, या आप कह सकते हैं कि राज प्रजातंत्र में लोकसभा, <laughs> विधानसभा और कई तरह के चुनाव आते हैं, उन सबों से भी जोड़कर ऐसा कयास लगाया जा रहा कि इसे अननेसेसरली ड्रैग किया जा रहा है, हनीमून पीरियड से लास्ट में खींच कर लिया जा रहा, ताकि कई लोगों का ऐसा मानना है कि इसे राजनीतिक लाभ लेने के लिए भी इसे ड्रैग किया जा रहा है। अब कितना सच्चाई है ये सब की सत्यापना आपके ऊपर है, आप सत्यापित इसे कीजिए अपने ज्ञान के आधार पर, अनुभव के आधार पर। तो यह 15 दिसंबर को अब ये लागू हो जाना था, लेकिन एक सप्ताह पहले तक कुछ भी नहीं किया गया। इसके लिए लोकसभा में भी कई क्वेश्चंस किए गए थे, कई एमपी जो कि वेटरन्स के लिए काम करते हैं उनके लिए। उसमें से एक अनस्टार्ड क्वेश्चन जो है 2288, जो कि 29 जुलाई 2022 को एक माननीय लोकसभा के सदस्य के द्वारा पूछा गया था। नाइन्थ सेशन जो सेवनटीन्थ लोकसभा अभी चल रहा उसमें पूछा गया था, उसके जवाब भी दिया गया, लेकिन वही ढुलमुल कोई संकल्पित जवाब लोकसभा में नहीं दिया गया। अब यूनियन गवर्नमेंट ने अप्रूव कर दिया रिवीजन ऑफ पेंशन जो कि आर्म फोर्सेस फैमिली pensioner के लिए है, ये फर्स्ट जुलाई 19 से। कैसे यह अप्रूवल आया मीडिया के सामने, अभी तक मीडिया के ही पीआईबी के वेबसाइट में दिया हुआ है, जो कि 23 दिसंबर 2022 को फ्राइडे को जारी किया गया था मंत्रियों के द्वारा, जो कि स्वयं प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में कमेटी हुई और इसे इन प्रिंसिपल सैंक्शन कर दिया गया orop 2 का। पर वह जो टेबल दिया गया, लेटर दिया गया, उसमें कई रैंक मिसिंग हैं और हम सब जानते हैं कि हमारा रैंक वही रैंक अलग-अलग क्वालिफाइंग सर्विस में है। हमारे ग्रुप हैं, एक्स हैं, वाई हैं, ऑफिसर्स के केस में अलग-अलग कोर हैं उनके, मेडिकल कोर के अलग होते हैं, आर्टिलरी के अलग होते हैं, इस तरह से उनके रैंक स्ट्रक्चर सेम होते हुए क्वालिफाइंग अलग होंगे, ग्रुप अलग होंगे, रेजिमेंट अलग होंगे, इस तरह से अलग-अलग स्ट्रक्चर, एमएनसी का अलग टेबल आता है। इन सबों को नजरअंदाज करते हुए एक अद्भुत टेबल दिया गया जो कि कहां से मैच कर रहा, क्या कर रहा है, उसमें कई कमियां हैं। पहली कमियां तो यही है कि फर्स्ट जुलाई 2019 से एक बेसिक दिखाया गया, दूसरा फर्स्ट जुलाई 2021 से दिखाया गया। तो कई लोग यह कयास लगा रहे हैं कि पहला बेसिक रिवीजन मेरा जुलाई 19 से होगा, दूसरा 21 से होगा। हालांकि जब पीआईबी को पता लगा कि कुछ चूक हो चुकी है तो उन्होंने इस कॉलम को हटा दिया 2021 वाले को।
कायदे से इन सभी टेबल जो अभी जारी किया गया है ट्वेंटी थर्ड दिसंबर को, इससे एक अनुमान लगाया गया है कि अगला बजट जो आ रहा है 23-24 में, इसमें कितना खर्च किया जाएगा। अगर आप लेटर को देखें, बारीकी से पढ़ें, तो उसमें खर्च का ही फोकस किया गया है कि अनुमानित बजट कितना आएगा, क्योंकि 22-23 में तो बजट एलोकेशन इसके लिए orop 2 के लिए हुआ नहीं था, अब इसे होना है 23-24 में ही। वहीं पर बजट एलोकेशन के लिए कितना एक्स्ट्रा एक्सपेंडिचर का आएगा बर्डन, इस चीज का एक मुआयना लगाया गया है। इससे यह नहीं लगाया जा सकता कि कब मिलेगा, क्योंकि उसमें डेट नहीं दिया गया। हाँ, इतना जरूर बताया गया है कि पूर्ववत 4 इंस्टॉलमेंट में ही दिया गया, 1 जुलाई 2019 से ही रहेगा। अब इसमें मैं बताऊं orop 2 में कौन-कौन बेनिफिशरी होंगे, तो जो रिटायर हुए हैं 30 जून 2019 तक, उन्हें इस orop 2 का बेनिफिट मिलेगा। अब बेनिफिट के तहत क्या राशियां होंगी, तो आप यह देख लीजिए कि 16 से 19, यानी कि 2 से 3 इंक्रीमेंट का जो हमारे बराबर इक्विवेलेंट ड्रा कर रहे हैं इन सर्विस, तो 2 से 3 इंक्रीमेंट अवश्य ज्यादा ले रहे हैं, तो 3 इंक्रीमेंट तो मोटा-मोटा आप कह ही सकते हैं कि इतना आपको अवश्य इसका बेनिफिट होने जा रहा है। इस एम्बिट में पिछले orop में करीब 20 लाख कवर हुए थे, इसमें 25.13 लाख कवर होने जा रहे हैं। अब यह कौन सा बेस ईयर होगा, तो इसके लिए 2018 में जो हमारे सेवारत हैं, जो फौजी बंधु, उनकी जो मिल रही है एमोलमेंट, उसका एवरेज हमें दिया जाएगा, यानी कि मिनी-, मिनिमम मैक्सिमम का दिया जाएगा सर्विसेज वाइज। अब इसके orop 2 का स्ट्रक्चर टेबल की अगर बात करूं तो इसमें उसी तरह का टेबल होगा जैसे पहले आते थे, यानी कि हर कैटेगरी का अलग अलग। कैटेगरी का मतलब एक्स होगा, वाई होगा, क्वालिफाइंग सर्विसेज होंगे, उसके लिए ही डिसेबिलिटी होंगे, वार इंजुरी के होंगे, सारे कैटेगरी यहां भी कवर होने जा रहे हैं। अब मैं बताऊं कि इसकी एप्लीकेबिलिटी क्या होगी orop 2 की और इसके रेंज, रेंज क्या होंगे। तो इसमें मैं आपको एक लाइन अगर बोलूं तो इसमें सभी pensioner और सभी फैमिली pensioner आएंगे। कौन-कौन? सभी का मतलब जो रिटायर हुए हैं, डिस्चार्ज हुए हैं, इनवैलिडेटेड आउट हुए हैं फ्रॉम सर्विसेज, या उनकी मृत्यु हो गई है इन सर्विस, या आफ्टर रिटायरमेंट किस रैंक में कमीशन्ड ऑफिसर रहे हो, जेसीओ रहे हो, या अदर्स रहे हो, या नॉन कंबटेंट इनरोल्ड जो एनसी होते हैं वो क-, किसके होंगे? आर्मी के होंगे, नेवी के होंगे, एयरफोर्स के होंगे, डिफेंस सिक्योरिटी कॉर्प्स के होंगे, टेरिटोरियल आर्मी के होंगे। जो भी फर्स्ट जुलाई 2019 को पेंशन के लिए दावेदार हैं, यानी कि जिनको फर्स्ट जुलाई 2019 को पेंशन मिल रहा ये सब कैटेगरी के लिए, उन सबको मिलेगा। इसमें अगर मैं थोड़ी सी गहराई में जाऊं तो इसमें रिटायरिंग पेंशन होंगे, सर्विस पेंशन होंगे, service element of disability pension इससे अफेक्ट हो रहा, service element of war injury जो है वो भी होगा, इनवैलिड पेंशन कई एक साल दो साल पांच साल में ही इनवैलिडेट आउट हो जाते हैं। फैमिली पेंशन के लिए जैसा आप जानते होंगे दो तरह का रेट होता है। पहला होता है ऑर्डिनरी फैमिली पेंशन, यानी कि 60 परसेंट ही मिलते हैं, और दूसरा होता है इनहैंस्ड रेट जो कि फुल, जो कि pensioner का रेट होता है। तो ये दोनों अफेक्ट होंगे। फैमिली पेंशन में ही स्पेशल फैमिली जिन्हें मिल रही है वह भी होंगे। स्पेशल डिपेंडेंट फैमिली, चाहे उनके संतान के हों, डिसेबल्ड संतान या माता पिता हों, इस तरह के केस को भी यहाँ बेनिफिट मिलने जा रहा। दूसरा second line award of special family pension, वह भी इसके बेनिफिशरी होने जा रहे हैं। लिबरलाइज फैमिली पेंशन के तहत भी हैं, लिबरलाइज डिपेंडेंट पेंशन जो है उन्हें भी लाभ मिलेगा, और second life award of liberalise family pension है उन्हें भी मिलेगा। Disability element of disability pension है वह भी रेट यहाँ इनहेंस होने जा रहा। इसके साथ ही war injury of element of war injury pension जो डिस्चार्ज हुए थे, और war injury element of war injury pension जो इनवैलिडेट आउट हुए थे, जो प्री फर्स्ट जून 1953 के डिस्चार्ज पर्सनल हैं, टीए पर्सनल हैं, और नॉन कम्बटेंट इनरोल्ड जो एनसीई हैं of regular army air force वगैरह के जो ड्राइंग पेंशन है फर्स्ट जुलाई 2014। तो यह तो इसका रेंज है। अब यहां बता दूं कि टीए पर्सनल का मैंने नाम लिया, तो या टीए पर्सनल के लिए मैं विशेष बता दूं, हमारे कई व्यूअर हैं तो उनके लिए टीए पर्सनल के लिए invalid pension, service element of disability pension और सर्विस पेंशन भी इसमें शामिल किया जाएगा। नेचर ऑफ अवार्ड यह सब पीपीओ में मेंशन रहता है। अब यह तो एप्लीकेबिलिटी की बात थी, अब मैं नॉन एप्लीकेबिलिटी की बात कर रहा हूं, किन्हें यह नहीं होगा, क्योंकि यही orop 1 में भी हुआ तो ऐसी कयास लगाई जा रही है कि orop 2 भी इसी तरह का होगा। इसमें रिजर्विस्ट pensioner नहीं शामिल होंगे, और जो एक्स ग्रेसिया पेमेंट ले रहे थे इसका रिवीजन 1986 से ही केंद्रीय सरकार के पास पड़ा हुआ, कोर्ट में पड़ा हुआ, यह सब नहीं हुआ। और कई तरह के ऐसे pensioner होते हैं जो यूके, एच के S R A, के सी आई ओज pensioner है, यह भी शामिल नहीं होने होंगे। इसके साथ ही जो pensioner पाकिस्तान या बर्मा आर्मी pensioner हैं किसी वजह से, ये सब इसमें नॉन अप्लीकेबल कहलाएंगे। तो कितने बेनिफिट होंगे अगर छोटे से शब्द में आप पूछें, क्योंकि 2 से 3 इंक्रीमेंट का हो रहा है तो आप मोटा मोटा 10 से 15% तो मान ही सकते हैं कि यह आपके पॉकेट में आने वाला है।
अब सरकार पर कितना इसका अतिरिक्त भार, आर्थिक भार पड़ने वाला है, जो कि इन्होंने बताया है तत्काल। यह एस्टिमेटेड एनुअल एक्सपेंडिचर है जो लागू होने के कारण यह 8450 करोड़, जो कि 31% डियरनेस रिलीफ के अनुसार जोड़ा गया है। और एरियर अगर फर्स्ट जुलाई 19 से लिया जाए और दिसंबर 31 2021 तक लिया जाए तो इसे कैलकुलेट किया गया है 19,316 करोड़, जो कि 17% डीए, जो कि कोरोना के कारण फ्रीज थे 17% के कारण। और फर्स्ट जुलाई 19 से लेके जून 30 2021 तक लिया जाए 31% का, तो यह जुलाई 2001 तक, तो arrear with effect from first July 19 से लेके अगर टोटल 30 जून 2022 तक ले रहे हैं तो यह आ जा रहा है 23,638 करोड़ डीए के साथ एक्स्ट्रा बर्डन। तो यह सब तो कैलकुलेशन किया गया है बजटरी रिलोकेशन के लिए, जो कि बजट यूनियन बजट 2023-24 में यह सब सैंक्शन किया जाएगा। तो यह सब है जो ऑनगोइंग खर्च है, जो रेगुलर खर्च होते रहे, इसके अलावे हैं। तो यह सब वीडियो आपने देखा सुना, अब आपको क्या करना है, क्या जानना है, यह सारांश में मैं आपको बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट का इंटरवेंशन हमारे लिए बड़ा ही अहम रहा, दबाव देने पर सरकार पर, जिसमें कई तरह की संस्थाएं, हमारे वेटरन संस्थाएं ने गोलबंदी करके, अपना रुपया खर्च करके, चंदा करके, इस तरह से उन्होंने सेकेंड orop के लिए बड़ा ही प्रयास किया, नहीं तो गवर्नमेंट का तो डिले करने का ही है। अब इसमें जल्द ही उम्मीद किया जा रहा है कि जल्द ही आएगा। हमें क्या करना है, हमें इन सारी बातों को जानना है, तभी हम समझ पाएंगे, क्योंकि जब तक हम सजग नहीं हैं, जागरूक नहीं हैं अपने अधिकारों के प्रति, तब तक प्रजातंत्र में आप लाभ नहीं ले सकते, क्योंकि प्रजातंत्र में सरकार जो बनती है हमारे ही वोट से बनती है, उनकी नीतियां आती हैं, उनकी नीतियां को समझने के लिए पहले हमें अपनी नीतियां को समझना जरूरी है कि कौन सी सरकार, कौन सी पार्टी हमारे हित के लिए सोच रही है और हमारा हित आखिर है क्या। इन्हीं तमाम बिंदुओं पर आपको फोकस करने का, जागरूक करने का हमारा उद्देश्य है। आज हम देख पा रहे होंगे कि काफ़ी यह आगे बढ़ गया है मामला orop 2 का, जहां की टेबल भी जारी किया गया है, आप देख पाए होंगे, जिसमें कि कई तरह के एनोमली हैं, सिपाही हैं, नायक हैं, हवलदार हैं, नायब सूबेदार हैं, Subedar-major हैं और उसके बाद सीधा मेजर हैं। जो ऑनरी रैंक्स हैं ये सब नहीं हैं और उन्हें भी क्वालिफाइंग सर्विस नहीं दिया गया। तो ये सब अभी जो टेबल जारी किया गया है यह एक एस्टिमेटेड है, इसमें इतना ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। जैसे ही भारत सरकार की कंसर्न डिपार्टमेंट से अथॉरिटी लागू होगी और pcda से नया सर्कुलर लागू होगा orop 2 का, इसमें आपको क्लियर कट आ जाएगा। तब तक हमारा यही आप सबों से आग्रह है कि तमाम उलूल जुलूल कई तरह की टेबल मार्केट में आएंगे, उन सबों पर ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है। जब टेबल आता है हम आपके समक्ष प्रस्तुत करेंगे, जो कि प्रमाणिक स्रोत से लिया गया होगा। तत्काल आपको अंत में मैं यही बता दूं कि गवर्नमेंट जो डिले कर रही है इक्वलाइजेशन का, orop पेमेंट का माइनर ग्राउंड पर, क्योंकि यह ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है जो कि 16/3/22 से ही ऑर्डर है इक्वलाइजेशन, फिर जून में इन्होंने लिया, फिर सितंबर में लिया, फिर अभी भी दिसंबर में भी लेने का प्रयास किया जा रहा, जो कि सेकेंड जनवरी को भी डेट दिया गया है। तो ये सब कई तरह की तमाम समस्याएं हैं जो कि इसके रोड़े आ रही है। तो अब मुझे उम्मीद है कि हमारे सम्माननीय सुप्रीम कोर्ट भी वेटरन्स की, ए, उनके लाभ को, उनके फैमिली के लाभ को मद्देनजर रखते हुए फर्दर एक्सटेंशन से मना करेंगे और यथाशीघ्र रिलीज करेंगे, ताकि गवर्नमेंट तुरंत रिलीज कर सके, ताकि सभी बंधुओं को मिल सके। तो यह orop 2 के सीरीज में ही, orop के सीरीज में यह मेरा दूसरा प्रयास है। इसी तरह से मैं orop से संबंधित सभी तरह की अपडेट आपके समक्ष प्रस्तुत करते रहूंगा। और अगर आपको लगता है कि यह वीडियो थोड़ा भी लाभ पहुंचाया है तो आप इस चैनल को, Living Happily को अवश्य ही सब्सक्राइब करें, क्योंकि जब आप सब्सक्राइब करेंगे तो हमारी चैनल, आपके फौजी बंधु के चैनल को ग्रोथ और डेवलपमेंट का अवसर मिलेगा, जिससे हम और भी ज़्यादा प्रमाणिक सूचना आपके समक्ष प्रस्तुत कर सकते हैं और बड़ी से बड़ी टीम लगा सकते हैं। आप जब हमारे वीडियो को लाइक करते हैं हमारे लिए मोटिवेशन होता है। आपको किसी भी तरह की अगर इस वीडियो में कमी लगा हो, कुछ सलाह देना चाहते हो, अवश्य ही कमेंट के जरिए लिखिए, मैं बताने का प्रयास करूंगा, सीखने का प्रयास करूंगा, अगले वीडियो में उसे शामिल करने का प्रयास करूंगा। और अंत में हमेशा की भांति आप अपने जीवन का बहुमूल्य समय हमारे साम-, सम-, साथ लगाते हैं Narendra Kumar wellness consultant entrepreneur trainer के साथ, इसीलिए हमें मैं हृदय की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। और फिर मिलूंगा इसी तरह की orop से संबंधित और sparsh से संबंधित, वेलनेस से संबंधित तमाम तरह की वीडियो लेकर फिर से मिलता हूं।